ही गाईज दिस प्रशांत राठोर और आज का मेरा टॉपिक है बीटर म्यालन मतलब कि करेला तो गाईज 70-80% लोग करेला खाने को अवर्ड करते हैं क्योंकि वो टेस्टी नहीं है और जो चीद अमरे हेल्थ में बेनिफिट नहीं है जैसे कि स्वीट्स जब फूड वो लोग खाते है फैटी हो जाते है उसके वैचे से डायबेटीस होता है वेड गेंड उनको बहुत सारी प्रॉल्म होती है तो वो उनको पता होता है कि हम आगे जाके फैट होंगे हमको यह स सिब कड़वा है और उसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट है जो लोगों को पता है फिरी भी नहीं खाते है सिब वो कड़वा है उसको जैसे है तो गाइस मैं उसके आज आज आपको फायदे बताने वाला हूं सबसे पहले तो गाइस करेले में रीच वाइटामिन्स एंड म में कि वन ग्लास करेले का जूस यातो फिर हपते में दो से तीन बार और कि सबजी खाएगे उनको क्या-क्या प्रॉब्लम नहीं होगी उस बारे में बात करूंगा थुदार दो कोई भी स्किंग और उनके स्किंग मень गिलॉआईगा उसके बाद वेड गेन नहीं होगा उनका तर्ड नंबर इनलोगों को लीवर की प्रब्लम में अई जो लोग जादा ठर्लिख करते हैं उनको अगर हैंगउर जल्ल्दी उतार ना हूा तो वह बhoर से उतार जाएगा फिफ्थ नंबर, हमारे सुगर लेवल को मेंटर रखता है, जो लोग को सुगर की प्रोब्लम है, उनका लेवल मेंटर रखेगा, वाइटामिन सी की कमी है जिन लोगों को, वो प्रोवाइट करेगा, क्योंकि विटर मेलन में है, वाइटामिन सी है, हमारे इंम्यून सिस्टम को बूश करता है इसके अंगीनत फाइदे जो अगर आप अपने डाइड में एड करोगे तो आपको यह सारी प्रॉब्लम नहीं होगी गाइस हटे में दो से क्रीन बार वीटर मेलन की सबजी खाओ या तो जूस पर आपको जो भी एजी लगता है या आपको जो भी अच्छा लगता है और दो में से वह आप खाओ और आपकी लाइट में जो मेरे जितने भी फाइदे बता है और जो भी आपको प्राब्लम होगी वो रूडियूस हो जाएगी और आगे चल के आपको कोई भी प्राब्लम नहीं होगी तापकि ये डाइट में आप एड़ करो और हेल्थी रहो बस गाईस अज के लिए इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे comment करे share करे subscribe करना ना बुले जो new visitors है मेरी चैनल पे मेरी चैनल को subscribe करना ना बुले आपका support युँ ही बनाए रखे गाईस मिलते में नेक्ट सुडियो में तब तक के लिए ठल्दी टेक केर